गौ सेवार्थ परिसर की ओर से आज मातृ दिवस के शुभ अवसर पर गौ सेवा हेतु भीषण गर्मी को देखते हुए जाजीवाल भाटिया स्थित नारायणपुरी गौशाला में गौ माता की सेवा में मीठे पानी के टक्कर की व्यवस्था कराई गई, जिसमें संगठन के अध्यक्ष भवदीप शर्मा, मिंटू शर्मा ने बताया कि कुछ दिनों से गर्मी का कहर बहुत बढ़ रहा है और इसी कारण गौशाला में पानी की कमी हो रही थी। इसी को देखते हुए गौ सेवार्थ परिवार के द्वारा गौ माता के लिए मातृ दिवस के शुभ अवसर पर पानी के टैंकर की व्यवस्था की गई। इस सेवा के संगठन के तरुण साखला, धर्मेंद्र साखला, दाऊ सिंह पवार, रविंद्र सिंह चौहान ने अपना योगदान दिया और गौ माता को इस गर्मी से राहत मिले, इसके लिए सेवा कर योगदान किया।
जय श्री राम, जय गौ माता की। आज गौ सेवा परिवार के उपलक्ष्य में और आज मातृ दिवस के शुभ अवसर पर श्री निर्मलपुरी जाजीवाल गौशाला में तीन पानी के टैंकर, भीषण गर्मी को देखते हुए तीन पानी के टैंकर दाऊ सिंह जी पवार के संयुक्त तत्वदान में आज गौ सेवा परिवार के सभी साथियों के साथ गौ सेवा में समर्पित किए गए। आप सबका साथ इसी तरह हमारे साथ में बना रहे, हम आगे भी निरंतर इसी तरह गौ सेवा में समर्पित रहेंगे। आप सबका साथ और सहयोग से ही।
जोधपुर शहर विधायक मनीषा पवार एवं महापौर कुंती परिहार ने स्थानीय विधायक निधि से वार्ड संख्या इकतालीस उत्तर स्थित नया तालाब मोती कुंड के पास स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का निर्माण कार्यकारी एजेंसी सार्वजनिक निर्माण विभाग नगर खंड जोधपुर के माध्यम से अनुमानित लागत चार लाख की राशि के निर्माण कार्य का शिलान्यास किया। विधायक पवार ने बताया कि बच्चों, युवाओं के खेल एवं बुजुर्गों के टहलने, योगा एवं व्यायाम के लिए सुलभ जगह का अभाव होने के कारण स्थानीय मोहल्लेवासियों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। मोहल्लेवासियों की इस समस्या का त्वरित समाधान हेतु विधायक पवार ने स्थानीय विधायक निधि से चार लाख की राशि स्वीकृत कर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के निर्माण का शिलान्यास किया। जिलाध्यक्ष सलीम खान, उप महापौर अब्दुल करीम जानी, ब्लॉक अध्यक्ष अख्तर खान सिंधी एवं स्थानीय पार्षद महमूदा मोहम्मद साकिर का भी माल्यार्पण कर स्वागत सत्कार किया। जोधपुर में 15 मई उत्तर पश्चिम रेलवे जोधपुर स्टेशन पर सोमवार को स्काउट गाइड की ओर से स्टेशन परिसर पर रेल यात्रियों को ठंडा पानी पिलाने की सेवाएँ शुरू की गई। इसके साथ ही ट्रेन में सफर करने वाले लोगों को भी अब राहत मिलेगी। स्काउट गाइड ने सोमवार से रेलवे स्टेशन पर अपनी पानी की सेवा शुरू और 30 जून तक लगातार जारी रखेंगे। वरिष्ठ मंडल कार्मिक अधिकारी रमेश कुमार शर्मा ने बताया कि मंडल रेल प्रबंधक पंकज कुमार सिंह के दिशा निर्देशन में आज मुख्य रेलवे स्टेशन पर स्काउट गाइड के द्वारा ठंडा पेयजल रेल यात्रियों को उपलब्ध करवाया गया है।
यहाँ डीआरएम ने स्काउट गाइड की प्रशंसा करते हुए रेल यात्रियों को ठंडा पानी पिलाकर इसकी शुरुआत की। उन्होंने बताया कि स्टेशन पर पानी की सेवा 30 जून तक लगातार जारी रखेंगे। उल्लेखनीय है कि स्काउट गाइड द्वारा गर्मी की छुट्टी शुरू होते ही रेलवे स्टेशन पर पानी की सेवा शुरू की जाती है। स्टेशन पर जिस किसी को पानी की जरूरत होती है, जल सेवक दौड़कर उनके पास पहुंचते हैं और निःशुल्क ठंडा पानी पिलाकर यात्रियों की प्यास बुझाते हैं। वहीं स्टेशन पर इंतजार करने वाले यात्रियों के लिए यह एक बेहतर सुविधा शुरू हो।